नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल AB TECH में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे UPHESC ASSISTANT PROFESSOR भर्ती 2021 के बारे में। इसका RWRITTEN EXAM का रिजल्ट जारी कर दिया गया, आप लोग अपना रिजल्ट जो है चेकआउट कर सकते हैं। अब कैसे रिजल्ट चेक करना है, क्या अभ्यर्थियों को समस्याएँ आ रही हैं, यही सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। और आज के समाचार पत्रों में कट ऑफ इंटरव्यू शेड्यूल को लेकर के भी जानकारी दी गई थी, उसको लेकर के भी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले देखिए कैसे आपको रिजल्ट मिलेगा वो देखेंगे। रिजल्ट चेकआउट करने के लिए आपको गूगल पर आना, यहाँ पर टाइप करना है वेबसाइट का नाम government job centre dot com. जैसे डाल देंगे आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा जो कुछ इस तरीके से आपके सामने खुल करके आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आपको रिजल्ट सेक्शन में जाना है और रिजल्ट सेक्शन में यहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा UPHESC ASSISTANT PROFESSOR exam result 2022। इस लिंक को आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे की तरफ पेज को स्क्रॉल करके आएंगे तो यहाँ पर अब आपको जो है लिंक मिल जाएगा रिजल्ट चेक करने के लिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए एग्जाम लिखा है डाउनलोड RWRITTEN EXAM result, यहाँ पर क्लिक करके आप लोग एग्ज़ाम रिजल्ट डाउनलोड कर सकते हैं। और इंटरव्यू शेड्यूल की बात करें, कट ऑफ की बात करें तो वो अभी जारी ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं की गई है। जैसे ही जारी होगा यहाँ से आप लोगों को उसका लिंक मिल जाएगा। तो यहाँ पर क्लिक here को क्लिक करके आप लोग जो इसका रिजल्ट है वो डाउनलोड कर लेंगे। हमने ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया, फिर भी आपको दिखाने के लिए यहाँ पर डाउनलोड कर लिया दोबारा से। अब यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर टाइटल देख सकते हैं कि रिजल्ट सब्जेक्ट वाइज सत्रह दो दो हज़ार बाईस से लिंक आज ही एक्टिवेट किया गया है और आज ही आपका RWRITTEN EXAM का रिजल्ट जो जारी किया गया है। कट ऑफ के बारे में आज के समाचार पत्रों में दी गई थी, कट ऑफ भी जारी करके जो है सेलेक्टेड अभ्यर्थियों का इंटरव्यू शेड्यूल भी जारी कर दिया, लेकिन अभी तक ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी नहीं हुआ। मैं अभी आपको ऑफिशियल वेबसाइट भी दिखा दूंगा। अब देखिए ये जो रिजल्ट है ये सब्जेक्ट वाइज आपका रिजल्ट है। इसमें उन्हीं अभ्यर्थियों के नाम हैं जिनका I think चयन किया गया है, ठीक है। मुझे लगता है कि यहाँ पर उस सभी अभ्यर्थियों का रिजल्ट नहीं होगा, जो सेलेक्टेड होंगे उनका ही यहाँ पर रोल नंबर मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए रोल नंबर है और यहाँ पर कैटेगरी है, यहाँ पर पीएच है, यहाँ पर डीएफएफ है, यहाँ पर सब्जेक्ट नेम है। तो ये सबसे ऊपर हिंदी की लिस्ट दी गई जो हिंदी में अभ्यर्थी सेलेक्ट किए गए हैं, ठीक है। अब नीचे की तरफ अगर आएंगे तो यहाँ पर अन्य विषयों की सभी अभ्यर्थियों की लिस्ट मिल जाएगी। देखिए इंग्लिश है, इसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर बहुत सारे विषयों की लिस्ट है। तो 145 पेज की ये लिस्ट है पूरी, जिस भी विषय के लिए आपने आवेदन किया कैटेगरी वाइज यहाँ पर जो रिजल्ट है वो अवेलेबल है, आप लोग इसको चेकआउट कर सकते हैं। अब अभ्यर्थियों के लिए सामने एक समस्या ये भी है कि अभ्यर्थियों का कहना है कि जो हमारा रोल नंबर है वो 10 डिजिट का है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर जो रोल नंबर दिया गया वो 9 डिजिट का। तो एक बार इसको भी देख लेते हैं। देखिए इस रोल नंबर में अगर आप देखेंगे तो आपको कितने डिजिट दिख रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ देखिए आप साफ शब्दों में दिखा है, तो पूरे पूरे दस शब्द यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे, टेन डिजिट का ही रोल नंबर है। तो मुझे लगता है यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, इसमें पूरा पूरा सही सही दिया गया है। ठीक है, हाँ कुछ अभ्यर्थियों के सामने ये समस्या ज़रूर आई होगी, मैं आपको इसका भी प्रूफ दिखाता हूँ। तो यहाँ पर अगर आप ऊपर की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर देखिए ये, ठीक है, यहाँ पर देखिए क्या है कि यहाँ पर देखिए साफ शब्दों में आपको जो है दस डिजिट का दिख रहा होगा। ठीक है, लेकिन इससे पहले एक लिस्ट जारी हुई थी, उसमें आपको जो है नाइन डिजिट का ही रोल नंबर दिख रहा था। मैं आपको दिखाता हूँ उसका भी प्रूफ। यहाँ पर देखिए ये पीडीएफ पहले जारी की गई थी, इसमें अगर रोल नंबर देखेंगे तो हर रोल नंबर में आपको नाइन डिजिट ही दिख रहे हैं, सभी में नाइन डिजिट ही दे रहे हैं। जो दसवां डिजिट लास्ट डिजिट है वो कैटेगरी के नीचे जा कर के छुप गया है। तो एक्चुअल में थोड़ा सा ये जो क्लरिकल मिस्टेक थी जिसको ध्यान नहीं दिया गया था पहले, तो उस वजह से यहाँ पर टेन डिजिट ना दिख करके नाइन डिजिट ही दिख कर दिख रहे थे और अभ्यर्थी इसी को लेकर के परेशान हो रहे थे। तो फिलहाल ये समस्या अब दूर कर दी गई। पहले जो पीडीएफ जारी की गई तो उसमें टोटल पूरे रिजल्ट में ही नाइन डिजिट ही दिख रहे थे, लेकिन जो नई लिस्ट है उसमें मैंने आपको दिखाया पूरे पूरे टेन डिजिट दिख रहे हैं, किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं, आप लोग जो चेकआउट कर सकते हैं। और ये जो रिजल्ट की पीडीएफ है हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया गया, आप लोग वहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये ऑफिशियल नोटिस है। इस नोटिस में क्या कहा गया है वो देखिए, 16 फरवरी 2022 को नोटिस जारी हुई है और इसमें लिखा है कि विज्ञापन संख्या 50 में विज्ञापित सहायक आचार्य के हिंदी विषय के लिखित परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों का प्रथम चरण का जो साक्षात्कार है 9 मार्च 2022 से लेकर के 16 मार्च 2022 तक तथा सहायक आचार्य संगीत गायन का साक्षात्कार 16 मार्च को निर्धारित किया गया है। इसका विस्तृत विवरण जो है आयोग के पोर्टल इस पर और इस पर जो उपलब्ध है, ये नोटिस में कहा गया है कि यहाँ पर अपलोड कर दिया गया है, लेकिन अभी तक ऑफिशियल वेबसाइट पर ये जो शेड्यूल है अपलोड नहीं किया गया है। मैं चलिए आपको इन दोनों वेबसाइट पर लेकर के चलता हूँ, यहाँ पर आपको दिखाता हूँ कि क्या आया है अभी तक या नहीं आया है। अब देखिए ये वेबसाइट वही है जो भी हमें आपको दिखाई थी, ठीक है, U P H E S C दो हज़ार इक्कीस dot C O E dot in. अब यहाँ पर देखिए दो आपको टैब मिलेंगे, फाइनल आंसर की का और रिटर्न एग्जाम रिजल्ट का। तो यहाँ से रिटर्न एग्जाम रिजल्ट डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन अभी तक यहाँ पर इंटरव्यू शेड्यूल का या कट ऑफ का ऐसा कोई भी लिंक यहाँ पर एक्टिवेट नहीं किया गया। लेकिन हिंदी का आप लोग जानते हैं कि शेड्यूल कर दिया गया है, तो आई थिंक जल्दी ही अपलोड हो जाएगा। ठीक है, U P H E S C की कार्यप्रणाली इतनी स्लो है कि नोटिस एक दिन पहले आ जाती है और रिजल्ट वगैरह जो कट ऑफ वगैरह जो कुछ भी होता है वो दो दिन बाद आता है वेबसाइट पर। तो ये हाल है U P H E S C का, परेशान ना हो आप, दो एक दो दिन में इसका जो बाकी चीज़ें हैं शेड्यूल वगैरह आ जाएगा। ठीक है।
अब देखिए ये दूसरी वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट एक तरीके से ये भी है। तो यहाँ पर देखेंगे तो ये नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगा, देखो मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर देखिए 1150 भर्ती कब शुरू हुई थी, अभी तक इन्होंने अपनी वेबसाइट से उसको हटाया नहीं है, ठीक है। अब तो 2002 पदों पर, तीन पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू है, लेकिन अभी तक यहाँ से लिंक नहीं हटाया इन लोगों ने। और यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर देखिए लिखा है साक्षात्कार एवं शॉर्ट लिस्टेड किए गए अभ्यर्थियों के अनुक्रमांक, लेकिन अगर इस लिस्ट को डाउनलोड करेंगे तो पुरानी लिस्ट ही यहाँ पर आ रही है। तो अभी तक वेबसाइट पर नई लिस्ट जो इंटरव्यू की वो अपडेट नहीं की गई है। और यहाँ पर रनिंग में देखेंगे तो रनिंग में भी यहाँ पर अभी कोई नई लिस्ट अपडेट नहीं की गई है। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये जो है 11 फरवरी के बाद से वेबसाइट अपडेट ही नहीं की गई है, इस वजह से कोई नई लिस्ट यहाँ पर नहीं आई है। तो जैसे ही आएगी आपको government job centre dot com पर भी नई लिस्ट मिल जाएगी। इसके अलावा जो है डिस्क्रिप कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर भी आपको जो है लिस्ट मिल जाएगी, ठीक है। तो आशा करते हैं जानकारी आपको समझ में आई होगी जो कुछ हमने बताया इसमें, ठीक है। कट ऑफ वगैरह के बारे में आपको बता दूं कि यहाँ पर कट ऑफ को लेकर के आज के समाचार पत्रों में दिया गया था कि हाईकोर्ट के आदेशानुसार इन्होंने अपने हिसाब से जो अभी कट ऑफ जारी कर दी है और हाईकोर्ट जैसा कुछ आदेश देगा, जो कुछ हाईकोर्ट का मामला होगा उसके अनुरूप जो है वो कट ऑफ में बाद में परिवर्तन भी हो सकता है, क्योंकि मामला हाईकोर्ट में लंबित है, इस वजह से थोड़ा सा ऊपर नीचे कट ऑफ बाद में भी जा सकता है। तो जो कुछ भी अपडेट होगी ऑफिशियल रूप से चैनल के माध्यम से आप लोगों को उपलब्ध करवाई जाएगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा कि चैनल पे पहली बार आए हैं।